हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर 13 सिमेट्री एक्सरसाइज 13.3 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, find the number of lines of symmetry in each of the following shapes, how will you check your answer. यहाँ पर देखिए हमें कुछ शेप्स दी गई हैं। कहा गया है कि फाइंड कीजिए कि इन शेप्स में आप कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री क्या होती है, ऐसी लाइन जो एक फिगर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे लाइन ऑफ सिमेट्री कहलाती है। तो ए पार्ट में देखिए हमें ये शेप दी गई है, हमें पता करना है कि हम इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए एक लाइन ऑफ सिमेट्री तो हम ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, इस पॉइंट और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक लाइन ऑफ सिमेट्री हम ऐसे में ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो गई है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए दोनों पार्ट एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। ठीक है, एक लाइन ऑफ सिमेट्री ये ड्रॉ होगी, फिर देखिए एक और लाइन ऑफ सिमेट्री हम ड्रॉ कर सकते हैं इस पॉइंट और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ऐसे में। तो देखिए second line of symmetry draw होगी। अब इस शेप के ये टू इक्वल पार्ट्स हो गए। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो two lines of symmetry draw होगी। अब देखिए इस पॉइंट और इसके सामने वाले इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हम एक और लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए एक और लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ होगी। अब ये लाइन ऑफ सिमेट्री जो है इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। देखिए अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। ठीक है, फिर देखिए अब इस पॉइंट और इसके सामने वाले इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए ये एक और लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ होगी। अब इस शेप के देखिए ये टू इक्वल पार्ट्स हो गए। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो देखिए इस शेप में हम कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर। तो देखिए ए पार्ट का आंसर है फोर की हम फोर लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। अब बी पार्ट देखिए, बी पार्ट में ये शेप दी गई है। अब देखना है इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए इसमें सिर्फ one line of symmetry draw हो सकती है ऐसे में, ठीक सेंटर से होकर जो है ये लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ होगी। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो गई है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए दोनों पार्ट्स जो एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो देखिए इसमें सिर्फ one line of symmetry draw हो सकती है ऐसे में। अगर मैं ऐसे में लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करती हूँ तो देखिए इस शेप के तब टू इक्वल पार्ट्स नहीं हो रहे हैं, तो इसमें सिर्फ one line of symmetry draw हो सकती है। तो देखिए बी पार्ट का आंसर है वन कि one line of symmetry draw हो सकती है। अब सी पार्ट देखिए, सी पार्ट में ये शेप दी गई है। अब बताना है इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं ऐसे लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करती हूँ तब इस शेप के देखिए ये टू पार्ट्स होंगे, ठीक है? अब देखिए इस वाले पार्ट को जब मैं लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूँगी तो ये पार्ट जो है यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है? और ये दोनों पार्ट जो है एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से नहीं आ रहे, ये पार्ट इस पार्ट के यहाँ साथ में आ रहा है। अगर ऐसे में लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करूँगी और जब मैं इसे लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूँगी तो देखिए ये पार्ट यहाँ नीचे आ जाएगा, इसके साथ में आ जाएगा, इसके ऊपर पूरी पूरी तरह से नहीं आ रहा है। तो इसमें देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री कैसे ड्रॉ हो सकती है, ऐसे में लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो सकती है। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो गई है। अब ये लाइन ऑफ सिमेट्री देखिए इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, इस पार्ट में और इस वाले पार्ट में। अगर देखिए मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो ये दोनों पार्ट्स जो हैं एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे, ठीक है। एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं और देखिए एक लाइन ऑफ सिमेट्री हम ऐसे में ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री जो है इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए ये पार्ट जो है इस पार्ट के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएगा, ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो इस शेप में to line of symmetry draw हो सकती हैं। तो देखिए सी पार्ट का आंसर है टू। अब डी पार्ट देखिए, डी पार्ट में ये शेप दी गई है। अब देखिए इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो सकती है, तो देखिए एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ हो सकती है इसमें और एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे में ड्रॉ हो सकती है। तो इस शेप में सिर्फ to lines of symmetry he draw हो सकती है। तो सबसे पहले ऐसे में हम लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए ये एक लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो एक लाइन ऑफ सिमेट्री जो ऐसे ड्रॉ हो गई, देखिए एक और लाइन ऑफ सिमेट्री हम ऐसे में ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री इस शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। अब देखिए अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो ये दोनों पार्ट्स जो है एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो इस शेप में हम two lines of symmetry draw कर सकते हैं। तो डी पार्ट का आंसर है टू। अब ई पार्ट में देखिए ये शेप दी गई है एक बटरफ्लाई की। अब इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो सकती है, देखिए इसमें सिर्फ one line of symmetry draw हो सकती है, ऐसे सिर्फ एक लाइन ऑफ सिमेट्री ही ड्रॉ हो सकती है इसमें। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है। लाइन ऑफ सिमेट्री शेप को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए ये पार्ट इस दूसरे पार्ट के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएगा, यानी ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ रहे हैं। अब देखिए इसमें हम ऐसे लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं ड्रॉ कर सकते। अगर मैं ऐसे लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करूँगी तब इस शेप के देखिए ये टू पार्ट्स हो रहे हैं और ये दोनों पार्ट्स इक्वल नहीं है। जो ऊपर वाला पार्ट है देखिए उसकी शेप ऐसे बनी हुई है, ठीक है, और नीचे वाले पार्ट में शेप अलग बनी हुई है। तो इसमें सिर्फ वन लाइन ऑफ सिमेट्री ही ड्रॉ हो सकती है ऐसे।
तो देखिए ई पार्ट का आंसर है वन की वन लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो सकती है। अब एफ पार्ट में देखिए हमें ये शेप दी गई है, इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो सकती है। देखिए इसमें two lines of symmetry draw हो सकती है, एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ हो जाएगी और दूसरी लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ हो सकती है। सबसे पहले हम ऐसे लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करेंगे। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है, ठीक बीच में लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ करनी है ताकि शेप के टू इक्वल पार्ट्स हो जाएं। तो देखिए अभी शेप के ये टू इक्वल पार्ट्स हो रहे हैं। अगर मैं इस वाले पार्ट को लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। ठीक है, तो एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ हो चुकी है। अब एक लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे ड्रॉ कर लेंगे इस पॉइंट और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए। तो देखिए ये एक और लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ हो चुकी है। अब इस शेप के देखिए ये और ये, ये टू इक्वल पार्ट्स हो रहे हैं। अगर मैं इस वाले पार्ट को, जो इस तरफ है नीचे की तरफ ये पार्ट है, इस पार्ट को मैं लाइन ऑफ सिमेट्री के साथ इस तरह से मोड़ूंगी तो देखिए ये दोनों पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर पूरी पूरी तरह से आ जाएंगे। तो इस शेप में सिर्फ two lines of symmetry draw हो सकती है, एक ऐसे और एक ऐसे। तो एफ पार्ट का आंसर है टू। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.